sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आइए आज हम ये सुंदर सी गोपाल जी की ड्रेस, ट्यूलिप फूलों जैसी ये शेप है, कैसे बनी है वो हम देखेंगे। इस तरह से इसमें हम ये मोती अगर रख दें अंदर, ये सुई धागे से सिल देंगे तो बहुत ही सुंदर ये ड्रेस होने वाली है। फुल ट्यूटोरियल इसका हम चोली से लेके घेर से लेके और ये फूल कैसे बने हैं, तीनों स्टेप आज हम देखने वाले हैं। गोपाल जी की ड्रेस के लिए ये तरंग ऊन होती है, देखिए ये तीन रेशे वाली ऊन है, ये अच्छी लगती है, इसमें बहुत ही सुंदर लुक आता है। और ये चार्मिंग, इसमें चमक होती है, तो ये चार्मिंग ऊन, तरंग ऊन या मिक्स एंड मैच करके आप अपने हिसाब से अगर बनाएं, इन ऊनों को भी अगर आप उसमें मिक्स करें प्लेन ऊन के साथ तो ड्रेस बहुत अच्छी बनती है। ये वाली पूरी तरंग ऊन से बनाई गई ड्रेस है इन दोनों रंगों से, लेकिन अभी हम चार्मिंग और तरंग को मिलाकर बनाने वाले हैं। तो अभी हम इससे ऊपर की चोली शुरू करते हैं बनाना। गोपाल जी की ड्रेस को बनाने के लिए छोटी-छोटी कुछ बातों को समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि ये जो चोली बनती है, इसको हम शुरू करा हमने पंद्रह चेन से, ये बन गई एक नंबर साइज की। अगर हमें छोटी बनानी है तो हम बारह चेन ले सकते हैं, ट्वेल्व चेन से। और फिर ये जो बढ़ाते हैं इसको कम बढ़ाइए या ज़्यादा बढ़ाइए। हमने पंद्रह से ही शुरू किया, फिर हमने इसको बढ़ा दिया ज़्यादा, तो वो बड़े साइज की चोली बन जाती है। इसलिए थोड़ा सा भी आप उसमें अगर समझ पाएंगे तो आसानी से साइज को आप बड़ा छोटा कर पाएंगे। तो अभी हम ये ऊन लेकर और पंद्रह चेन बनाकर शुरू कर रहे हैं। ऊन ऊन का हिसाब भी अलग होता है, पतली ऊन है, मोटी ऊन है, तो उससे फर्क पड़ जाता है। तो ये मैं फिफ्टीन चेन बना रही हूँ। पंद्रह चेन ये मेरी गले की है। अब मुझे मुड़ना है, ऊपर बनाना है, तो मैं तीन चेन, मेरा एक चावल की जो बात होती है वो मैंने बना ली और, और अब मैं पीछे मुड़ के प्रत्येक चेन में एक एक चावल बनाऊंगी। लेकिन बीच में मुझे अगर बढ़ाना है तो यहीं पर मैं हर दूसरे या तीसरे चेन में दो चावल भी बना सकती हूँ। दो चावल कैसे बनाते हैं मैं ये दिखाती हूँ आपको। जैसे मैंने ये एक बार बनाया इसी चेन में और यहीं पर एक और बार बना दिया, इससे हमारा साइज बढ़ जाता है। तो अभी हम पंद्रह चेन में तीन चार जगह दो दो चावल बना लेंगे, तो उससे हमारा साइज बढ़ जाएगा। एक बार जैसे मैंने बढ़ा लिया था, अब यहाँ पर मैं दूसरी बार दो मैंने चावल बना लिए एक ही चेन में। अभी मैं एक बार और कर लूंगी तो ये मेरी शेप भी गोल हो जाएगी और मेरा साइज भी बढ़ जाएगा।
तो इस तरह से ये आखिर में हम आए हैं और एक बार यहाँ पर हम और ये हमने दो चावल बना लिए। अब यहाँ पर हम सिंगल सिंगल चावल बनाते हुए पहला राउंड हमने पूरा कर लिया है। ये ये देखिए इस तरह की ये शेप आ गई है। अब हम मुड़ेंगे सेकंड, दूसरी लाइन अब हमको करनी है। तीन चेन ली, तीन चेन का मतलब एक चावल हो गया हमारा ये, और अब हम मुड़ गए। पहली वाली जगह को छोड़ देते हैं और दूसरी जगह में फिर हम चावल बनाएंगे। तो प्रत्येक चेन में एक एक बार तो हमको बनाना है और हमको अगर साइज बढ़ाना है थोड़ा सा तो वही तीन चार जगह हम दो बार बना लेंगे। जैसे यहाँ पे अभी हम एक बार हमने ये डबल बना लिया, दो चावल बना लिए। तो ऐसे ही थोड़ी थोड़ी दूरी पर ये दो चावल एक ही चेन में बनाने का काम इस लाइन में भी हम कर लेंगे। तो ये मैंने तीन बार एक एक ही करा है और मैं यहाँ पर फिर से एक बार दो चावल बना लेती हूँ। फिर आगे तीन में अकेला एक एक ही बना लेती हूँ, सिंगल सिंगल। ये मेरा सिंगल एक चावल हो गया, एक और सिंगल हो गया, तीन मैंने सिंगल कर लिए और इसको फिर से मैं यहाँ पर डबल कर लिया। तो आपको जितना साइज बढ़ाना घटाना है इस तरह से हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं। एक बार हम और यहाँ पर दो चावल बना लेते हैं। इस तरह से हमने दूसरी लाइन अपनी पूरी कर ली। ये हमारी चोली की दूसरी लाइन हो गई। देखिए शेप निकल कर आ गई है, इस तरह से ये शेप बन गई। अब मुझे एक लाइन और बुनना है। अभी तीन चेन ली मैंने और फिर से मैं एक लाइन और बुनूंगी। इसी तरह से थोड़ा थोड़ा बढ़ाते हुए थोड़ी थोड़ी दूरी पर मैं दो चावल बनाऊंगी एक ही जगह पर। यहाँ पर मैंने फिर से एक बनाया और यहीं पर मैंने दूसरा बनाया। इस तरह से इस तीसरी लाइन को भी मैं बुनने वाली हूँ। मिलती हूँ मैं फिर तीसरी लाइन को पूरा करके। देखिए हम आखिरी में पहुंच रहे हैं। तो मैं एक बात बताती हूँ आपको जी, जैसे अगर ये वाली ऊन मोटी है, अगर कोई भी ऊन मोटी है तो हमको साइज ये हमारा बढ़ जाएगा, तब हमको ये कम बुनना है, क्रोशिया उसी हिसाब से लगाना है। और हमको जैसे ये हमने तीन पूरे बड़े चावल का डबल क्रोशिया की लाइन बुनी है, अगर आपको छोटा करना है, ऊन मोटी है, तो तीसरी लाइन आप जो छोटा चावल होता है, हाफ डबल क्रोशिया होता है, उसकी भी बुन सकते हैं। तो इस तरह के एडजस्टमेंट हमको पता होने चाहिए कि हम क्या-क्या एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अब देखिए ये हम यहाँ पर आ गए हैं। अब इसको हम यहाँ जोड़ देंगे।
ये जो हमारा खुली हुई थी, ये ऊपर का हिस्सा तो खुला हुआ है, अब इसको हम यहाँ पर इस तरह से हमने जोड़ दिया। एक चेन बनाई। अब मुझे एक लाइन ना सिंगल क्रोशिया की करनी है, वो देखिए मैं क्या क्या करती हूँ। तो मैं ये अभी यहाँ पर आपको करके दिखाती हूँ कि ये मैंने सिंगल क्रोशिया से तीन सिंगल क्रोशिया बना लिए हैं। अब इसको हम ऐसे रख कर देखते हैं और समझते हैं कि हम यहाँ पर ये बाहाँ की जगह बनाने वाले हैं। गोपाल जी की यहाँ से बाहें निकलेंगी और ये आगे पीछे का हिस्सा हम जोड़ रहे हैं। तो तीन जगह से मैंने बना लिया था सिंगल क्रोशिया। अब मैं चार या पांच, वही थोड़ा अंदाज उनके हिसाब से करना पड़ता है, मैंने पांच चेन बनाई हैं और पांच चेन बनाकर इस तरह से मैंने रख रखा है। ये मेरा सेंटर यहाँ है और मैं यहाँ पर आकर इसको जोड़ रही हूँ। ये मेरी बाहाँ मुड्ढा बन जाएगा, बाहाँ निकालने की जगह हो गई। आगे मैंने तीन चेन ली थी। अब ये यहाँ पर मैं सात, कम से कम सात चेन ज़रूर बनाऊंगी सिंगल क्रोशिया सात चेन के ऊपर। तो ये मेरे तीन हो गए, चार, पाँच, छः, सात। ये थोड़ा हमें गिनतियों को गिनते रहना पड़ता है, थोड़ा हिसाब रखना पड़ता है। फिर से मैं पांच जो मैंने उधर ली है चेन, उतनी ही चेन इधर लेकर और अब मैं इसको यहाँ पर आकर ये जोड़ूंगी। अभी देखिए ये थोड़ा ऐसे लग रहा है, तो अभी देखने में ठीक नहीं लग रहा था, तो मैं यहाँ पर आठ सिंगल क्रोशिया करने वाली हूँ। एक सिंगल क्रोशिया मैं अभी और यहाँ पर बनाती हूँ। उसके बाद ये हम जो बाहाँ के लिए चेन बनाने वाले हैं वो बनाई हमने और अब इसको इस तरह से यहाँ हम जोड़ देंगे। ये यहाँ से तीन हमने छोड़ दी, तीन चेन की जगह छोड़कर, और यहाँ पे हम इसको स्लिप स्टिच से बंद कर दिया। एक चेन बना दी। अब मैं आपको इसकी शेप दिखाती हूँ। देखिए ये यहाँ से बाहाँ निकलने की जगह बन गई, गोपाल जी की बाहाँ यहाँ से निकल जाएगी। अब हम आगे का काम करते हैं। देखिए अब हमको चार चेन बनाई और हमने यहीं पर, ज़्यादा दूर नहीं जाना है, प्रत्येक चेन में ही आप बना सकते हैं। एक चेन और एक चावल ये हम बनाएंगे। फिर से हमने एक चेन बनाई और एक चावल, इस तरह से ये हम डोरी डालने वाली जगह बना रहे हैं। जो हमको डोरी डालेंगे ना हम बाद में, तो उससे पहनाने में अच्छा रहता है। तो एक चेन एक चावल करते हुए ये वाली जो जगह थी इसको हम कर रहे हैं। वीडियो अंत तक देखिएगा, आप एक बार वीडियो ध्यान से देख लेंगे तो फिर आपको दोबारा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए यहाँ तक हम आ गए।
ये हमने एक चावल एक चेन का घर बना लिया। थोड़ा देखते जाइए, ठीक दिख रहा है। कभी-कभी आप चेन नीचे छोड़ भी सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। फिर हमने एक चेन ली और ये जो पांच चेन की जगह थी हमारी, यहाँ पर हम कर रहे हैं अब यही काम। फिर से एक चेन ली और यहीं पर हमने फिर से एक चावल बनाया, एक चेन ली। अब हम यहाँ एक और बना लेते हैं, अभी हमको ऐसा लग रहा है देखने से। अब इसके बाद जो पीछे की जगह है, यहाँ पर भी इसी तरह से हमको एक चेन एक चावल का काम करना है। ये एक चेन और एक चावल का काम करते हुए ये वाला हम पूरा राउंड अपना इसी तरह बनाएंगे। ये दूसरी बाहाँ वाली जगह है, तो इसमें हमने एक चावल बनाया, एक चेन एक चावल। जितनी चावल चेन उधर बनाई है राइट साइड, उतनी ही लेफ्ट साइड। ये तो एक बात होती है कि दोनों तरफ एक समान करना है। अब हम यहाँ पर हम अपना सर्किल जो है इसको बंद करेंगे। तो एक चेन ली हमने और यहाँ से हमने शुरू किया था चार चेन का ना, तो यहाँ पर आकर हम इसको स्लिप स्टिच से बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरह से ये हमने एक चावल एक चेन की पूरी लाइन बना ली है जिसमें हम डोरी डालेंगे। अब आगे चलते हैं, तीन चेन लेकर अब इसमें हमको चावल भरने हैं। तो आराम से हम या तो इसमें तीन तीन चावल भरते हुए, कभी-कभी हमको लगे ज़्यादा हो रहे हैं तो हम दो भी भर सकते हैं, लेकिन हम तीन भरेंगे तो ये एकदम ऐसे फ्लैट हो जाएगा। ये जो घेर है ना, ये एकदम फ्लैट हो जाएगा। तो प्रत्येक खाने में हम तीन तीन चावल या तीन तीन डबल क्रोशिया भर रहे हैं। तो इसको मैं पूरा करके और फिर आपको मिलती हूँ। अब देखिए ये हम आ गए आखिरी में, अपना राउंड पूरा कर रहे हैं। तो बुनाई में ना थोड़ा अंदाज ये सब हमको करना पड़ता है, अलर्ट रहना पड़ता है। ये देख रहे हो आप, एकदम प्लेट जैसी हो गई, फ्लैट, एकदम ये फ्लैट है। बस इसको आप देखते रहना, कभी-कभी आपको दो बनाना है तो वो कर लेना। लास्ट में आए और यहाँ पर स्लिप स्टिच से बंद कर दिया इसको। फिर से हमने तीन चेन ली और इस बार हमको प्रत्येक, प्रत्येक चेन के ऊपर, एक एक चेन के ऊपर एक एक चावल बनाना है। इस राउंड में हमको बढ़ाना नहीं है, कहीं भी हमको दो बार नहीं करना। जब हम एक एक बार ही करेंगे तो भी हमारी शेप एकदम ठीक आएगी। तो मैं इसको करके फिर आपको मिलती हूँ। अब देखिए बिल्कुल सीधा आ रहा है ना, मैंने कहीं पर भी बढ़ाया नहीं है, प्रत्येक चेन के ऊपर एक एक चावल बनाया है। और मैं ये लास्ट में आ गई यहाँ, और वैसे ही जैसे हमने पहले स्लिप स्टिच से बंद किया था वैसे ही यहाँ इस बार भी करना है। अब देखिए ये पतली ऊन है, दो राउंड में इसका इतना बड़ा हुआ, ये थोड़ी मोटी ऊन थी, दो राउंड में ये इतना बड़ा हो गया था। तो इसलिए मेरे को अभी एक राउंड और करने की इच्छा है।
जब हम अगला राउंड बनाएंगे तो वही तीन चेन लेकर ही शुरू करेंगे। अब प्रत्येक चेन में एक एक चावल तो बनाना है, लेकिन हो सकता है कि हमको बीच में कहीं एक ही जगह दो चावल बनाएं। वो जब हम ये बनाते हैं तो देखते हैं खिंचाव आ रहा है, ऐसे पीछे होने लगता है, तो वहीं पर हम दो चावल बना देते हैं एक ही जगह, तो उससे जो ये हमारा राउंड है वो एकदम ठीक रहता है। तो थोड़ा सा अलर्ट तो रहना पड़ेगा, थोड़ा सा देखना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, और ये अपने आप आप उसको देख सकते हैं। देखो ठीक आ रहा है तो ठीक चलते जाएंगे, जहां पर थोड़ा सा खिंचाव आएगा वहीं पर हम एक जगह दो चावल बना देंगे। जैसे अब मैं यहाँ पर दूसरी बार इतने एरिया में मैंने सिर्फ दो बार अभी डबल क्रोशिया दो बार बनाया है एक ही चेन में। तो मान लीजिए कि मैं चार पांच बार सिंगल सिंगल ही बना रही हूँ, एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया ही, और पांचवी या छठी चेन पर मैं दो बार बना रही हूँ। तो इस तरह से मैं ये तीसरा राउंड पूरा करके आपको मिलती हूँ। ये हम लास्ट में आ गए और हम स्लिप स्टिच से बंद कर देंगे। अब इसके बाद घेर का काम हो गया, चोली का काम हो गया। अब हम ये जो हमारे फूल हैं उसका काम करेंगे। तो ये मैंने यहाँ इसको बंद करके मैं ऊन को तोड़ दूंगी। ये मैंने साइड में दूसरी अपनी ऊन जोड़ ली है। अब देखिए मैं पाँच, फाइव चेन बना रही हूँ, तीन चार पाँच, और उसके बाद मैंने नीचे की एक चेन छोड़ी और यहाँ पर एक चावल बनाया। फिर मैं दो चेन ली, मतलब यहाँ भी हमने तीन चेन हमारी एक चावल के बराबर थी, दो चेन, तो ये हमारा इस तरह से पांच हुआ था। अब हम दो चेन लेकर और एक चावल बनाते हुए ये पूरा अपना राउंड बनाएंगे। दो चेन ली और मैंने यहाँ पर बना दिया, एक नीचे की चेन छोड़कर, और फिर मैं बना रही हूँ दो चेन, नीचे की एक चेन छोड़कर। इस तरह से मैं पूरा राउंड करूंगी। दो चेन, नीचे की एक चेन छोड़ी और ये मैंने पूरा राउंड कर रही हूँ। यहाँ पर आकर मिलती हूँ मैं आपको। देखिए ये दो चेन एक चावल बनाते हुए नीचे एक एक चेन की जगह छोड़ते हुए हम यहाँ लास्ट में आ गए
और एक चेन बनाकर हम यहाँ पर स्टार्टिंग वाली जगह पर इसको बंद कर देंगे राउंड को।
हैं। इस तरह से हम यहाँ पर आए। अब हम यहाँ पर तीन चेन ली हमने, उसके बाद इसमें जाकर इस चावल के ऊपर जाकर
इसको हमने बंद किया।
फिर दो चेन ली और हम मुड़ गए, उल्टी तरफ आ गए, बैक साइड आ गए। और अब इस जगह में, ये जो जगह बनी है तीन चेन वाली, यहाँ पर हम भरेंगे इसको। पांच भी हो सकते हैं डबल क्रोशिया, छह भी हो सकते हैं। तो तीन चार और पाँच। ऊन के हिसाब से है, ये तरंग ऊन है तो इसलिए पाँच में भी भरा भरा लग रहा है, फिर भी मैं छः बनाती हूँ। छः बना लिए हमने, फिर से हम सीधी तरफ आ गए। और अब यहाँ देखिए ये जो नीचे लाइन है, ये वाला जो हमारा डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर आएंगे हम और इसको भी इस तरह से पकड़ेंगे, ये इसकी गर्दन में, गर्दन में डालकर, और यहाँ भी हम छह बार छह डबल क्रोशिया इस गर्दन में भरेंगे हम। ये हो गए तीन, चार, ये हमारे छह डबल क्रोशिया हमने भर लिए। पीछे की तरफ हैं अभी हम, इसको पलटेंगे, सम, सामने की तरफ आ गए। और यहाँ पर ये वाला जो डबल क्रोशिया नीचे है इसको हम इस तरह से पकड़ के और इसकी गर्दन में जाकर देखिए ऐसे, फिर यहाँ पर हमको छह डबल क्रोशिया यहाँ भरने हैं। दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः भर गए। अब देखिए आप इसको समझ पा रहे हैं, ये देखिए इस तरह से ये बन रहा है। ये आए यहाँ जहाँ से शुरुआत करी थी वहाँ क्रोशिया घुसाया, निकाला और ये स्लिप स्टिच से हमने इसको खींच लिया। एक चेन बनाई, ये वाली जो जगह है, अगला जो खाना है उसमें एक सिंगल क्रोशिया, अगला जो डबल क्रोशिया है नीचे वाला पहली लाइन का, उसके ऊपर आप सिंगल क्रोशिया कर लीजिए, स्लिप स्टिच कर लीजिए, जैसे आपको करना है। एक रूल बना लीजिए, फिर उसी हिसाब से करिए। फिर आगे ये तीन चेन बनाई और इसके ऊपर से फिर से ये हमने स्लिप स्टिच से कर लिया। दो चेन बनाई।
यहाँ पर स्लिप स्टिच या सिंगल क्रोशिया कैसे भी आप बंद कर सकते हैं।
फिर मुड़े, बस इसी तरह से ये हमको पूरा राउंड घूमना है। चारों तरफ हम घूमते हुए आकर फिर आपको यहाँ मिलते हैं। ये देखिए ये हमारी ड्रेस लगभग तैयार हो गई और यहाँ पर आखिरी बार अब हम ये तीन चेन बनाकर इस चावल के ऊपर इसको बांधा, फिर दो चेन ली हमने और यहाँ पर हम वही छः डबल क्रोशिया भरेंगे। अभी छः डबल क्रोशिया भर गए, फिर हम आए फ्रंट में और ये हमारा जो चावल है इसकी गर्दन में फिर हम छः डबल क्रोशिया बना रहे हैं। छः डबल क्रोशिया यहाँ भर गए। अब इसको हमने यहाँ पर स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। अब यहाँ पर हम एक सिंगल क्रोशिया लेंगे और इस हम ये जो शुरुआत है, स्टार्टिंग जहाँ है ना, उस वाले खाने में जाकर और हम फिर से यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया कर लेंगे, तो उससे ये हमारा थोड़ा ये ठीक हो जाता है इसका। ये बस एक चेन लेकर ये मैंने ऊन तोड़ के और इसको यहाँ टाइट कर दिया। तो बस ये मेरी ड्रेस बनकर तैयार है। अब इसको आपको जैसे भी सजाना है, यहाँ पर आप डोरी डालिए। ये जो हमारे एक चेन एक चावल वाली जगह है, यहाँ पर आप डोरी डाल सकते हैं। यहाँ पर आप येलो कलर से, पीले रंग से ये किनारी कर सकते हैं। ये मैं किनारी करके दिखा देती हूँ, आइए आपको। ये जो इसका फ्रंट का हिस्सा है, इसमें हमने यहाँ पर ये येलो कलर की ऊन जोड़ी और ये सिंगल क्रोशिया करते हुए ये हम इसमें सुंदर सा काम कर सकते हैं। बस उसका खिंचाव ठीक रहे, ये ध्यान रखना है। ये देखिए हम आए यहाँ तक, अभी हम फ्रंट में हैं। ये कॉर्नर आया हमारा गले का। यहाँ पर हम तीन बार सिंगल क्रोशिया कर देंगे तो वो अच्छे से मुड़ जाता है, बस इतनी सी बात है। अब हम ये ऊपर वाला कर रहे हैं जो टॉप में था हमारा। इसी तरह से करते हुए हम फ्रंट साइड में दूसरी साइड पहुंच जाएंगे और जो दूसरा कॉर्नर है, ये आप देख रहे हो कितना बढ़िया एकदम ड्रेस बहुत सुंदर हो जाएगी। ये दूसरा कॉर्नर आया, तीन सिंगल क्रोशिया करेंगे। कॉर्नर पर तीन सिंगल क्रोशिया करने से उसकी शेप बहुत अच्छी आ जाती है। ये छोटी-छोटी बातें समझना बहुत ज़रूरी है, तभी हम अच्छी चीज़ें बना सकते हैं। ये हम आए यहाँ पर, अब देखिए राइट और लेफ्ट दोनों साइड हो गई, लेकिन इसको जोड़ना भी ज़रूरी है। तो जहाँ से शुरू किया होता है हमने, वहाँ पर आकर इसको एक बार स्लिप स्टिच से ऐसे बंद कर दिया। ये धागा खींच दिया हमने, इसको हम बाद में सुई की मदद से सफाई से छिपाइए। धागा सफाई से छिपाएंगे तो बहुत सुंदर, देखिए क्या बढ़िया ड्रेस हो गई ना। बस ये आपको मोती सिलने हैं तो येलो रंग की ऊन से, पीली ऊन से ये सिल सकते हैं। सुंदर सी ड्रेस बनकर तैयार है। आशा है यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। हमें भी मोटिवेशन होता है और हमें और भी अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती है। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक देखते रहिए sarada knitting channel. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।